वेलकम अगेन टोड़े वी रेजकर से इंतजार कर रहे ते कि रजल आने वाला है और मुझे पूरा यह कीन है सपनों में भी अब स्टूडेंट के रिजल्ट के सपने आने शुरू हो गें होंगे yes your weight is over within few days your results will be in front of you आपके सामने आ जाएगा आपका result बहुत सारे plus two वाले students के mind में यह है कि सर जो exams नहीं हुए है उनका result हमारा किस तरीके से prepare होगा so जो CBSC ने pattern बनाया है आपके result देने के लिए जो exams आप लोग दे चुके हैं उन exams के average या नहीं उसका 50% प्लस आपके जो internal assessment marks है उसका 50% प्लस करके आपके उन exams के marks दिये जाएंगे और यह आपके लिए एक अच्छी बात भी है आप सभी लोग जानते हैं कि जो internal assessment है तक्रीबन आप सभी लोगों के बहुत अच्छे marks रहते हैं इंटरनल assessment में after 20 near about 19 18 sometime 20 also so वहां से आपको काफी benefit मिलने वाला है और जो आपने इससे पहले exams दिये थे प्लस वाले students I'm sure उन्होंने बहुत अच्छी preparations करके स्टार्टिंग के exams दियोंगे तो वहां से आपके जो marks हैं बहुत अच्छे आने वाले हैं so you need not to worry about your marks in those papers जो आपने नहीं दिये हैं so tension अपने mind से बिलकुल दूर कीजिए your result will be very very good class 10th वाले जो students हैं वो थोड़ा सा कई बार वरीड हो जाते हैं कि हमारे जो exams हैं वो सभी हो चुके थे results किस तरीके से marking कैसे हुई है क्या सभी बिलकुल pattern वही लिया है जो last year का pattern था yes pattern वही है जैसे last year exams आपके class 10th के papers जो चेक हुए थे इस बार भी वैसे ही चेक हुए है teachers नहीं चेक हैं आपके कोई घबराने वाली बात नहीं है tension वाली बात नहीं है जिस भी student ने जैसे exams किये हैं उसके according उसके marks बिलकुल सही आने वाले हैं आपको ज्यादा tension लेने की जरूरत नहीं अपने result के बारे में और एक और खास बात बताएं आप सभी को मालूम है marks are not the criteria of knowledge आपके number आपकी knowledge का criteria नहीं हैं तो इस चीज़ को अपने mind से निकाल दीजेगी कि जो आपके marks आएंगे उसके according आप knowledgeable count होने वाले हैं आपके बारे में आपके जो friends circle हैं आपके जो teachers हैं आपके parents हैं they know about you वो आपको आपके marks पे judge करने वाले नहीं हैं ना तो आपके friends ना आपके teachers और ना ही आपके parents वो आपकी उन बाकी qualities के साथ भी आपको जानते हैं एक खास बात tension लेकर के अपने result को ना तो सोचिएगा ना ही उस result के बारे में एक burden के साथ अपने mind में उसको हावी होने दीजे प्लस टू वाले students कई बार यह सोचते हैं कि सब percentage के according ही हमें अच्छे best colleges मिलेंगे और उसके according ही हम अपने future को plan कर सकते हैं never think like that way it's you who is going to frame your future your marks are not going to frame your future आपके number आपका future नहीं बनाने वाले हैं आप अपना future बनाने वाले हैं आप सभी को मालुम है जो आपके interest के subjects हैं जो आपके interest की field है जिस चीज में आपको करने में मज़ा आता है definitely your future is secured over there आपको बनाने की जरूरत नहीं है क्योंकि जो आप interest से करेंगे वो आप बहुत अच्छा करेंगे और पूरी दुनिया में सबसे अच्छा करने वाले हैं आप आपको ये tension बिलकुल नहीं लगानी है कि मेरे marks की वज़े से मुझे कोई अच्छा college नहीं मिलेगा colleges are not good or bad they are the places of education how you study that's most important thing आप कैसे पढ़ते हैं आप उन चीजों को कैसे समझते हैं वो important है और सबसे खास बात पढ़ने और समझने के बाद how you apply in your life that is the most important part and I know अगर आप एक positive mindset के साथ चीजों को समझते सीखते और apply करते हैं definitely you will be the successful person आपको success की definition समझने की बहुत जरूरत है success is what when you feel contented that is your success और contentment कब आती है when you are happy so stay happy and you are successful so don't worry about your results the results will be very very good आपको सिर्फ और सिर्फ अपने future के बारे में किस तरीके से plan करना है stay happy और चीजों को समझते और सीखते रहिए तो आप successful हैं आप काम्याब हैं आपको किसी चीज की attention लेने की जरूरत नहीं है thank you very much आपको किसो है अपको किस्टते बमें